वहाँ पर हाँ, स्वर्गीय नरेंदर बल्हारा जी मिल गए सामने, तो उनको सिंगर की ज़रूरत थी, तो उनके जो नाटकों से म्यूज़िक करते हैं एल्बम्स।
तो क्या आपकी लव मैरिज हुई थी?
जी, लव मैरिज हुई थी।
बिल्कुल, ये आपके सामने एक मुझे ही पता नहीं थी इस बात का। सारे भाई राम राम, मेरा नाम है Rahul Attri, से मैं आप देखने लग रहे हो mister Rahul Attri YouTube and Facebook channel. तो जहां मैं आज आप सब साथियों ने लेकर आया हूं, हरियाणा की एक सिंगर है, फीमेल सिंगर है, आपने सबने नाम जरूर सुना लेकिन उनकी शक्ल नहीं देखी, और वो इतनी अच्छी सिंगर है। अगर हम बॉलीवुड से कंपेयर करें अलका याग्निक जी से, हम उनको हरियाणा की अलका याग्निक बोल सकते हैं, क्योंकि उनकी आवाज़ में इतनी मधुरता है, इतनी मधुरता है, आप सुनोगे और मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। बहुत सारे बंदे जो मेरी ऑडियंस है वो पहचान गई होगी मैं किसकी बात कर रहा हूँ। आप सबसे मिलवाता हूँ, आइए एक बार कैमरामैन से कहूँ पीछे हो जाए एक बार। कैमरामैन बहुत एक अच्छा इंसान है मेरे साथ। तो मैडम मेरे साथ बैठी हैं, मिस minakshi panchal का मेरे चैनल पे स्वागत है। हम सबसे पहले राम राम।
राम राम जी और हरियाणा की सारी जनता को मेरी तरफ से राम राम।
minakshi panchal के गाने आप सबने सुने होंगे, जो उनका फेस है वो कैमरे के सामने बहुत कम आता है। तो आज जानेंगे इनकी जीवन परिचय कि कैसे इस इंडस्ट्री के अंदर आई हैं वो, और आज आज की नहीं है, पिछले पंद्रह सालों से हैं, बहुत मायने रखता है और आज भी टिकी हुई है, आज भी नाम है एक अच्छा, क्योंकि आवाज़ में मधुरता है। मैंने खुद से तारीफ बहुत कर ली, अभी इनकी मुझ सुनते हैं। तो सबसे पहले हम जानना चाहेंगे आपका कोई सॉन्ग, सबसे पुराना सॉन्ग एक बार गुनगुना दीजिए प्लीज़।
अ, सबसे पहले आप कह रहे हो पंद्रह साल, पंद्रह साल से नहीं, 2003 में मेरा पहला कैसेट आ गया था और अभी मतलब उन्नीस अभी हाँ बीस होने वाले हैं, तो बीस साल हो गए हैं।
सत्रह दो उन्नीस साल हो गए, उन्नीस साल हो गए। हाँ
और मेरा मानना ये है कि आप कह रहे हो ना कि फेस नहीं देखा लोगों ने, तो जिस भगवान ने जो मुझे माता सरस्वती ने आवाज़ दे रखी है, तो उस आवाज़ को अगर लोगों के कानों तक जा रही है तो मैं इससे बड़ी कामयाबी नहीं मानूंगी।
बिल्कुल बिल्कुल।
फेस चाहे देखें या ना देखें, वो तो एक अपना काम करने का एक स्टाइल या तरीका हो।
हम्म, हम कह सकते हैं कि आप प्लेबैक सिंगर हम बोल सकते हैं, पर्दे के पीछे।
बिल्कुल बोल सकते हैं, क्योंकि ये जो ट्रेंड है ये तो अभी चला है कि सिंगर्स भी गानों में आती हैं, अपना फेस दिखाती।
हम्म, बिल्कुल।
पहले पहले ऐसा कुछ नहीं था, हीरो हीरोइन दिख रहे हैं, नायक नायिका दिख रहे हैं।
हम्म, लेकिन एक अ, क्या होता है नहीं, ऑडियंस का फर्क जरूर पड़ता है कि फेम नेम फेम का चक्कर रहता है आज के ज़माने में। आज का ज़माना नेम फेम के चक्कर के पीछे है कि अगर फेस नहीं आया तो नाम नहीं है।
अ, जी बिल्कुल, ये बात तो है, लेकिन अ, क्या होता है ना कि अगर कोई हम गाना कर भी रहे हैं कोई एल्बम का, तो उसमें क्या होता है कि जो हीरोइन है या हीरो है वो खुद को ही प्रधान रखते हैं।
सबसे पहले जाएंगे दर्शक आपसे जान पाएंगे कोई सॉन्ग जो पहले पंद्रह साल पहले आपका जो सुप्रसिद्ध रहा वो एक बार गुनगुना दीजिए प्लीज।
अ, जो फेमस हुआ था सॉन्ग वो था जब जो एल्बम आई थी करमवीर फौजी के साथ, अ, पानी वाली पानी प्या दे, हम्म, फिर भाभी दे दे गेड़ा, और ये मतलब बहुत सॉन्ग थे, पतला दुपट्टा तेरा मुंह दिख है और कुएं पे लुगाइयां धोरे काम के फकीर का, अ, ये
पानी वाले पानी पिया दे। हम्म, हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। वो हरियाणवी फोक सॉन्ग ऐसे थे, आज तक लोग भूले नहीं हैं उन सॉन्ग्स को।
बजते हैं आज भी डीजे पे वो, तो वो minakshi panchal मैम के हैं। और एक बात और है, अ, minakshi panchal शुरू से नाम गूंजता रहा, लेकिन अब जो अपना सरनेम लगाते हैं मीनाक्षी वर्मा लगाते हैं, ऐसा क्यों?
अ, जी, क्योंकि अ, शादी से पहले पांचाल थी।
हम्म,
अ, मैंने शादी की है मिस्टर मुकेश वर्मा जी से, makk v जिनको कहते हैं, वो भी एक संगीतकार हैं और बहुत ही अच्छा म्यूज़िक करते हैं एल्बम्स।
हम्म, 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 हम्म। तो क्या आपकी लव मैरिज हुई थी?
जी, लव मैरिज हुई थी।
बिल्कुल, ये आपके सामने एक मुझे ही पता नहीं थी इस बात का। तो लव मैरिज हुई है मैम की, अ, makk v के साथ। तो, अ, कितने दिन, अ, पहले आपकी मैरिज हुई थी?
अ, मेरी 2010 में।
दस में हो गई थी।
हम्म।
आप कितने दिन से एक दूसरे को जानते थे?
अ, मैं 3-4 साल से जानते थे हम, क्योंकि वो म्यूज़िक करते थे, वो अपने कॉलेज करके, जैसे उन्हें एमए की थी तो म्यूज़िक में उन्होंने अपना, अ, कर लिया था, तो मैं गाती थी, तो, अ, रिकॉर्डिंग्स पे हमारी मुलाकात होती थी, तो तभी से जानती थी।
हम्म, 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 बिल्कुल, बिल्कुल।
मतलब
अ, अगर ये बात मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ आपसे, अ, फैमिली ओके थी दोनों की?
अ, फैमिली में थोड़ी नाराज़गी थी क्योंकि वो, अ, पंजाबी और हम हरियाणवी, तो मतलब उस टाइम तो जो 2010 के टाइम हमारा समाज में जैसे अंतर्जातीय विवाह को इतना नहीं मान्यता थी, अब तो
हम्म, हम्म, हम्म। वो दस की बात थी, वो तो अभी तो बा-, दो हज़ार बाईस चल रहा है, तो बहुत साल पहले की बात है वो।
हाँ।
हम्म,
<laughs> और मैं तो कहती हूँ भगवान की दया से ऐसे ही साल पे साल बीतते ही जाए। हमें तो कल की बात लगती है, हमें नहीं लगता कि 12 साल हो गए हैं, यूँ लगता है कल की बात है।
हम्म। मैं कैमरामैन को बताना चाहूँगा एक बार स्टूडियो का दिखा दे सामने से गेट। यहाँ पे makk v जी जो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। आने वाली फिल्म है एक रोहतक पे कब्जा, उनकी जो डबिंग हो रही है, थोड़ा सा प्रमोशन मैंने पहले ही कर दिया। सबसे पहले एक सॉन्ग सुना दीजिए वही।
<clears throat> अभी किया था एक लोकगीत किया था मैंने जब तीज आई थी, पिछला सावन गया है, अपने चैनल पे डाला था, वो है तोड़ो री नणदी मेहंदी के पात, रगड़ रचाओ मेहंदी जी राज।
हम्म, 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 बिल्कुल, बिल्कुल।
तोड़ो री नणदी मेहंदी के पात, रगड़ रचाओ मेहंदी जी राज। नालेरी धोले कर ले श्रृंगार, नालेरी धोले कर ले श्रृंगार, पट्टी झुका लो सच्चे मोतियां सी राज, पट्टी झुका ले सच्चे मोतियां सी राज। होले भावज मारे री साथ, आज मिला द्यूं बीरा अपना जी राज। तोड़ो री नणदी मेहंदी के पात, रगड़ रचाओ मेहंदी जी राज।
मैं सबसे पहले ही जानना चाहूँगा कि, अ, जो ये म्यूजिक की लाइन है, जिस टाइम आपने कदम रखा था इस लाइन में, उस टाइम हरियाणा में कोई इतना क्रेज था नहीं लड़कियों का खासकर, तो आपने उस में जगह कैसे बनाई उस, अ, समय में?
अ, मुझे ना शौक बचपन से ही था और पहले मतलब स्कूल में करती थी मैं, जैसे अपने अ, कोई भी कार्यक्रम होता था उसमें गाने का मुझे।
हम्म, हम्म, हम्म। ये कौन से ईयर की बात अगर बात करें हम?
ये जब मैं बिल्कुल बहुत ही फोर्थ क्लास में होती थी तब से मैंने शुरू किया था।
ये नाइन्टीज़ की बात तो नहीं, नाइन्टी एट, नाइन्टी दो, टू थाउजेंड?
नाइन्टीज़ की बात है क्योंकि मैं 88 बॉर्न हूँ और उसके बाद स्कूलिंग जब मेरा फोर्थ में थी, हाँ हाँ, तब स्कूल के कार्यक्रम में करती थी।
हाँ हाँ हाँ, वही है, नाइन्टी एट, नाइन्टी
उसके बाद फिर मुझे मतलब शौक तो बचपन बचपन से कुछ लगता था कि मेरे अंदर कुछ अलग है, मैं खुद को ना स्पेशल ही समझती आई हूँ बचपन से ही।
अलग है। ये हर किसी को समझना चाहिए और हर किसी को अ, अपने अंदर की प्रतिभा को ना पहचानना चाहिए। हम्म,
बिल्कुल, मतलब यूँ लगता था कि मैं कुछ अलग हूँ।
हम्म,
कभी ये नहीं हुआ कि मुझे मतलब कि चांस लेने के लिए इधर-उधर मौका पाने के लिए भागना पड़ रहा है।
हम्म,
किस्मत ने भी साथ दिया है, आगे से आगे किस्मत मैं ये कहूँगी कि साथ मेरा देती गई।
बिल्कुल।
तो जैसे मुझे ये पहली बार कैसेट में गाने का मौका मिला, वो भी मेरे जो म्यूज़िक टीचर थे उनकी वजह से ही मिला।
हम्म।
फिर
उसमें हम ये भी मान सकते हैं कि उस टाइम सिंगर्स बहुत कम थे, आपको मौका मिला, क्या ये हो सकता है?
अ, नहीं बनती थी, चीज़ें बनती थी। उस टाइम क्या था, रागनियों का दौर था, स्टेज वगैरह पे हाँ गाते थे लोग, और ये side by side audio cassettes भी चलती थी, सीडीज भी चल, नाटक चलते जैसे नरेंदर बल्हारा जी।
ज़्यादा। हम्म, हम्म, हम्म। सीडीज पे। तो आपने क्या रागनी स्टेज के ऊपर भी गाई है कुछ?
अ, नहीं, मैंने स्टेज के ऊपर रागनी नहीं गाई कभी भी, और परफॉर्मेंस दी है जैसे अपना कोई लोकगीत या जैसे वो रागनी वाले स्टेज पे एक बार मैं गई थी, पर मुझे थोड़ा ठीक नहीं लगा था, तो फिर मैं उस लाइन में नहीं गई, तो मैं रिकॉर्डिंग लाइन में ही चली गई।
हम्म, हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। हम्म, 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 हम्म,
और कई बार जागरण वगैरह भी जो मुझे मिलते थे वो भी कर लेती थी और रिकॉर्डिंग्स ज़्यादा रहती थी।
बिल्कुल बिल्कुल। तो न्यू जाना चाहूँगा, मतलब पहली जो आपने एल्बम पकड़ी वो कैसे पकड़ी?
हाँ, वही मैं बता रही थी आपको कि स्कूल से जैसे एक ऑडियो मेरे म्यूज़िक टीचर की वजह से, तो फिर जो अ, स्वर्गीय श्री मनफूल सिंह डांगी जी, जो कि बहुत ही अच्छे गीतकार और संगीतकार, डांस डायरेक्टर रहे, चंद्रावल फिल्म के डांस डायरेक्टर।
हम्म, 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 अच्छा।
हम्म, तो उनसे हमारी मतलब हमारे शहर से ही वो जानकारी हुई मेरी, तो वो मुझे एक बारी यहाँ रोहतक रेडियो स्टेशन पे लेके आए।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
वहाँ पर हाँ स्वर्गीय नरेंदर बल्हारा जी मिल गए सामने, तो उनको सिंगर की ज़रूरत थी, तो उनके जो नाटकों से फिर मेरी शुरुआत हो गई।
हम्म। तो अगर आपको पहले का कोई सॉन्ग याद है जो आपने सबसे पहले किया था?
हाँ, वो जब नरेंदर बल्हारा जी मुझे एक रिकॉर्डिंग स्टूडियो लेके गए और वो नाटक बना रहे थे गोरखनाथ जी के ऊपर।
हम्म, बिल्कुल।
तो जो गोरखनाथ जी की जो माँ होती है, उनका जन्म तो वैसे कुरड़ी से हुआ था, जो उनकी माता होती हैं जो अ, तो वो बांझ होती हैं, वो रो रो के गा रही हैं वो गाना, वो ये था, मारे कुल की बेल चला दे हो बाबा भूलो ना शान, मारे कुल की बेल चला दे हो बाबा भूलो ना शान।
हम्म, हाँ, हाँ, हम्म, हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छी सॉन्ग। मैं बार बार तारीफ नहीं करूंगा क्योंकि मुंह पे तारीफ अच्छी नहीं होती। <laughs> अच्छा, इसके बाद आपने, मैं बात को एक अ, और बताना चाहता हूँ आपको। अभी दादा लक्ष्मी फिल्म आई थी थोड़े दिन पहले, तो उनमें एक सॉन्ग था मैडम का।
उस फिल्म में मेरे तीन गाने हैं और कुछ आलाप भी हैं।
हम्म,
गुरु एक विद्या अनेक, गुरु बिन ज्ञान नहीं मिलता, बिन गुरु गति नहीं जीवन में, बिन गुरु भगवान नहीं मिलता। अरज सुनो इस बालक की, ना ते जीना मुश्किल हो जागा। हे गुरुदेव अगर आपके चरणों में स्थान नहीं मिलता, मैं माटी गारा पत्थर सू, मेरी तस्वीर बना दो तुम। इस अनपढ़ गवार चरवाहे की बिगड़ी तकदीर बना दो तुम। पड़ो जी चाहे आग में तपना रे, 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 जगत से यो रैन का सपना रे, जगत से यो रैन का सपना रे।
बहुत बढ़िया। कि कितनी मुश्किलें रही आपके जीवन में, अ, जस जहाँ से आपने सिंगिंग स्टार्ट की थी, आप अभी 2022 में हो, 2003 से लेकर 2022 तक कितनी आपको मुश्किलें झेलनी पड़ी?
दिक्कतें तो देखो, सबसे पहले तो मतलब उस टाइम जब लड़कियां गाती थी ना तो उसको ठीक नहीं मानते थे, जैसे हमारे रिश्तेदार भी और भी कई लोग।
हम्म।
तो एक तो पारिवारिक लोगों से ही जो अ, मंजूरी मिलना, इसकी दिक्कत थी एक तो।
बिल्कुल। बिल्कुल।
पर लेकिन जो मेरे फादर हैं उन्होंने बहुत सपोर्ट किया मुझे।
हम्म।
अ, मतलब मेरे लिए एक लड़ाई लड़ना जैसे परिवार वालों से, तो हमेशा मेरे साथ जाते थे।
बिल्कुल।
मेरे लिए उन्होंने गाड़ी ली, पहले हम बसेस में जाते थे तो उनको अच्छा नहीं, बाइक पे ले जाते थे मुझे तो अच्छा नहीं लगता था, मेरे लिए स्पेशल गाड़ी ली।
अच्छा। हम्म। हम्म।
और अ, मतलब मुझे जैसे एसी की आदत नहीं थी, गला वो नहीं, तो खुद गर्मी में मरते रहते थे, वो अंदर शीशे में बंद रखवाती थी, मतलब मेरे हर इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते थे।
हम्म।
और अ, मैं रिकॉर्डिंग करती थी, वो इतने बेचारे बोर हो जाते थे, अखबार भी पढ़ लेते थे, सब पूरा उन्होंने मेरा साथ दिया है।
हम्म।
तो अ, ऐसे ही मैं चलती गई, जो उस टाइम काम होता था करती गई, बस वही बात है।
हम्म।
फिर धीरे धीरे सुधार हुआ, फिर मेरी भी जैसे शादी हो गई, बीच में थोड़ा सा मैंने भी ब्रेक लिया।
हम्म।
अ, तो बस यही है, अ, कुछ ऐसे मैं ये कहूँगी नहीं कि बस मैंने हाँ अपने जीवन पे भी साथ साथ चलाती रही हूँ और जो भी काम मुझे मिला वो मैं करती रही हूँ साथ।
ज़्यादा। हम्म। तो अभी मीनाक्षी वर्मा हम कह सकते हैं।
लगाते हैं पीछे।
जी बिल्कुल, आप कुछ भी कह सकते हैं, मीनाक्षी वर्मा, minakshi panchal, क्योंकि मीनाक्षी पांचाल से लोग ज़्यादा जानते हैं, क्योंकि शादी के पहले से करती हूँ तो लोग वो वर्मा से फिर कंफ्यूज हो जाते हैं कि अच्छा ये वर्मा कौन है।
लेकिन जो आपकी आ, हाँ हाँ वही। हम्म तो आपने भी नाम minakshi panchal ही बनाया हुआ अभी।
अभी फिर कंपनियां लिख देती हैं तो फिर वो कहते हैं आपकी इससे ज़्यादा पहचान है, क्योंकि मैं जब गाती थी ना तो यूपी साइड्स के सॉन्ग भी गा, गाती थी।
हम्म हम्म।
यूपी मेरे गाने यूपी तक, एमपी तक चलते थे, तो यही नाम गया हुआ है हर जगह।
अलग अलग कठिनाइयों को पार करते हुए 2003 से लेकर 2022 तक आज हम खड़ी हैं इस मुकाम पे। बहुत सारी कठिनाइयाँ झेली है मैडम ने इस लाइन में, क्योंकि लंबा वही टिक पाता है जिसके पास योग्यता होती है, जिसके पास स्किल्स होती हैं। अगर हम आज की बात करें तो स्किल्स थी मैडम के पास, इतना लंबा सफ़र तय किया। तो अंत में आप जो लड़कियां आने चाहती हैं इस लाइन में, सिंगर्स की लाइन में, फीमेल सिंगर्स की लाइन में, तो क्या कहना चाहोगे आप उनको?
अ, मैं तो ये कहना चाहती हूँ कि जि, जिसके अंदर भी टैलेंट है गाने का या मतलब जो आना चाहती हैं, आजकल मतलब उतना स्ट्रगल पहले जितना नहीं करना पड़ता।
हम्म, नहीं है।
अब बहुत साधन हमारे पास है आजकल, क्या इंस्टाग्राम है या डायरेक्ट आप मैसेज कर सकते हो किसी भी अ, बड़े कलाकार को कि आप मुझे मौका दीजिए।
हम्म, मतलब कम्युनिकेशन या फिर हम कहते हैं कि जुड़ने के माध्यम बहुत ज़्यादा हो गए हैं।
बिल्कुल, बहुत ज़्यादा हो गए हैं और मतलब डीएम सीधा करो और डायरेक्ट बातचीत, कई लड़कियों का मैंने देखा उदाहरण।
हम्म। कह सकते हैं कि आजकल जो <coughs> आज का ज़माना है ये डीएम करने का ज़माना है। अगर आपके अंदर स्किल्स है तो आप डीएम कर सकते हो, अगर स्किल्स नहीं है तो डीएम करने का फ़ायदा भी नहीं है, किसी को परेशान में मत करो, ऐसा हम बोल सकते हैं। संदेश क्या होगा आपका दर्शकों के लिए?
यही है मोटिवेशनल तो कि जो हमारे जितने भी युवा हैं, अ, जो उनका मन करता है कि इस काम में वो अच्छा कर सकते हैं, तो वो उसकी तरफ ही जाने का प्रयास करें।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
और पढ़ाई बहुत ज़रूरी है, साथ साथ पढ़ाई ज़रूर करें, क्योंकि पढ़ाई के बिना तो वही बात है ना कि हमें संपूर्ण नहीं होता व्यक्ति।
हम्म, हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, कला अलग चीज़ है, पढ़ाई अलग है, उन दोनों को अगर वो मेल हो जाए और फिर आगे वो बढ़े तो और अच्छी बात है।
हम्म,
तो अपनी पढ़ाई पे भी ध्यान दो और जो अपनी आपके अंदर टैलेंट है उसको लेकर आप आगे बढ़ सकते हो।
तो किस किस ने minakshi panchal मैडम के गाने सुने हैं और अच्छे लगे हैं, प्लीज़ नीचे कमेंट कर दीजिएगा, hashtag Minakshi Panchal, hashtag mister Rahul Attri के नाम से आपके हर कमेंट का जवाब दिया जाएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, राम राम, जय हिंद, जय भारत।